अब थोड़ी सी साइकोलॉजी और बता देता हूं आपको, जो कि शायद ही कोई यूट्यूब पे बताए, ठीक है, क्योंकि बहुत लोग हैं किंग और क्वीन cdp के, बट ये चीजें उनको नहीं आती। फर्जी क्वीन है ना, फर्जी किंग है, फर्जी क्वीन है, असली कंटेंट किसके पास है आप सबको पता है। साइकोलॉजी बताती है हमारे ब्रेन की बायोकेमिस्ट्री। कुछ ऐसी पोजीशंस हैं जिनमें अगर आप खड़े होगे या आप बैठोगे तो आपके दिमाग में कुछ केमिकल्स रिलीज होंगे और उन केमिकल्स की वजह से आप कॉन्फिडेंट फील करोगे, ठीक है। ऐसा एक्चुअली में होता है, साइकोलॉजी बताती है। तो मैं आपको वो Body Language के कुछ कुछ पोजीशन बताता हूं जो आपको ठीक एग्जाम से 10 मिनट पहले करने हैं, और अगर वो आप करते हो, पीछे वाले जो पॉइंट हमने डिस्कस की ना एंजाइटी वाले, वो सब आपको और कम होगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है 10 मिनट पहले, ताकि आपके ब्रेन की बायोकेमिस्ट्री थोड़ी सी नॉर्मल हो जाए और आपके ब्रेन में वो केमिकल्स रिलीज हों जो आपको कॉन्फिडेंट फील कराएं। ध्यान से देखना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है ये। यहां पे कुछ पोजीशंस दिखा रखी है, मैं आपको एक एक करके सारी एक्सप्लेन करता हूं, ठीक है, जैसा कि आपको करना है और जैसा कि आपको नहीं करना है। पहली पोजीशन को देखो, आप एग्जाम से ठीक पहले ऐसे कभी मत खड़े होना, ऐसे नहीं बैठना है, ऐसे नहीं बैठना है, ऐसे नहीं बैठना है, और ऑब्वियसली ऐसे भी नहीं बैठना है। अगर आप इन पोजीशंस में बैठते हो, आपके ब्रेन में जो केमिकल रिलीज होंगे ना, वो आपको अंडर कॉन्फिडेंट फील करवाएंगे। ठीक उल्टा अगर आप करते हो, अगर आप ऐसे बैठ रहे हो, जिसको हम बोलते हैं चौड़े होके बैठे हैं, है ना, ये देखो इसको कैसे बैठा है, ये देखो मैडम कैसे खड़ी हैं, इनको देखो और इनको देखो, ये बहुत इंपॉर्टेंट पोजीशन है। अगर आप इन पोजीशन में ठीक एग्जाम से 10 मिनट पहले इन पोजीशंस में रहते हो, आपके ब्रेन में वो केमिकल रिलीज होगा जो आपको कॉन्फिडेंट फील कराएगा और उस वजह से आप एग्जाम में अच्छा परफॉर्म करोगे। आपको क्या करना है, एग्जाम हॉल के अंदर घुसो, सारी फॉर्मेलिटीज कर लो, ठीक एग्जाम शुरू होने से 10 मिनट पहले टॉयलेट में चले जाना, टॉयलेट में स्लैब पे ऐसे हाथ करके खड़े हो जाना, ठीक है। जब वापस कुर्सी पे आके बैठो तो ऐसे बैठना, ऐसे बैठने से आपको कोई नहीं रोकेगा, ठीक है। टॉयलेट में आप ऐसे भी खड़े हो सकते हो, ठीक है, कमर पे हाथ रख के बिल्कुल कॉन्फिडेंट ऐसे, चेयर पे ऐसे बैठ सकते हो या ऐसे बैठ सकते हो। तो आपको ठीक 10 मिनट पहले इन 5 पोजीशंस को करना है और ठीक 10 मिनट पहले ऊपर वाली 5 पोजीशंस को नहीं करना है। अगर आपने ऊपर वाली 5 पोजीशन करी, उल्टा इफेक्ट होगा, आप अंडर कॉन्फिडेंट फील करोगे। अगर आपने नीचे वाली 5 पोजीशंस करी, आप कॉन्फिडेंट फील करोगे। और ये बहुत जरूरी है, आप में जब वो केमिकल्स रिलीज होंगे ना आपके ब्रेन में, आपको कॉन्फिडेंस फील होगा और आपको लगेगा कि हाँ हमें आता है, हम कर लेंगे। ये बहुत जरूरी चीज है, ठीक है। तो ये साइकोलॉजी की रिसर्च के बेसिस पे मैं आपको बता रहा हूं, ये मैं ओपनली ना बताता नहीं हूं यूट्यूब पे, बस आज बता रहा हूं, और आज के बाद थोड़े दिन बाद ये वीडियो हटा दूंगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि कुछ सीक्रेट्स पब्लिक में लीक हो जाएं, ठीक है। हमें अपने स्टूडेंट्स के लिए रखने चाहिए। <clears throat> तो इस तरह से करना, और मैं भी बहुत सारी सिचुएशन में ये चीजें करता हूं।
आप करके देखो, आप आज ही करके देखो इन पांच पोजीशन को, अभी करके देखो वीडियो देखने के बाद आपको खुद रियलाइज हो जाएगा कि साइकोलॉजिकली मैं कितनी सही बात कह रहा हूं। ठीक है, पूरी रिसर्च हुई है, एमी कडी एक साइकोलॉजिस्ट है, उन्होंने पूरी रिसर्च करी है इस चीज पे कि कौन सी पोजीशन में खड़े होने से या बैठने से आपको कॉन्फिडेंस फील होता है और कौन सी पोजीशन में खड़े होने या बैठने से आपको कॉन्फिडेंस लो फील होता है। उन्होंने पूरी रिसर्च करी है। आप लोग अगर इसको फॉलो करेंगे आपको रिजल्ट पॉजिटिव दिखेंगे। ठीक है, तो आप करना, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है।